Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो आज हम पढ़ेंगे क्लास 9th का चैप्टर नंबर 1 1857 ki kranti। Chapter मैंने आपको पहले दिखा दिए थे। अब देखिए इन चैप्टर को पढ़ना क्यों जरूरी है। सबसे मेन बात है कि आपका एग्जाम जो है वो इन्हीं चैप्टर को पढ़कर क्लियर होगा, जो कि मैं बार बार कहती हूँ। कई बच्चे सुन लेते हैं और कई बच्चे नहीं सुनते हैं। वो ऐसा सोचते हैं कि हम एक गाइड ले आएंगे जिसमें सारा मैटर होगा और हम एक बार में ही पढ़ लेंगे। तो इस वजह से ही उनको 3-4 साल जो है वो लग जाते हैं नौकरी पाने के लिए। ठीक है, यहाँ पर मैं हर वीडियो में ये बताती हूँ कि आप लोग ऑथेंटिक बुक से पढ़िए। हो ही नहीं सकता कि आपका एग्ज़ाम जो है वह क्रैक ना हो, अच्छे मार्क्स ना आए। ठीक है, तो ऑथेंटिक बुक को यदि आप फॉलो करेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे, हर क्वेश्चन का आंसर आप एग्जाम में दे पाओगे। तो हम चैप्टर पढ़ेंगे और जैसे ही 9th class के सभी चैप्टर हम पढ़ लेंगे, क्योंकि रीडिंग करना बहुत ज़रूरी होता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। जो भी बच्चे सोचते हैं कि 9th class के इतने सारे चैप्टर हम कैसे करेंगे, देखिए इसी तरीके से जब हमने पहले REET की तैयारी की थी तो उसमें भी हमने सभी जो है चीज़ें एक एक करके पढ़ी थी, फिर हमने हर चैप्टर के क्वेश्चन आंसर किए थे। टाइम ज़रूर लगता है इसमें, लेकिन पढ़ाई तो इसी को कहते हैं। असली पढ़ाई यही है। आप डायरेक्ट चीज़ों को याद करना स्टार्ट करेंगे वो नहीं होगी। चैप्टर पढ़ने के बाद और उसके बाद इनके जो क्वेश्चन आंसर आप हल करेंगे तो वो आपको बहुत जल्दी याद हो जाएंगे। ठीक है, और वो बात अलग है कि जिन बच्चों के पास टाइम नहीं है तो वो लोग क्वेश्चन आंसर सीरीज के माध्यम से चैप्टर पूरा कर सकते हैं। ठीक है, वहाँ उनको चैप्टर पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन आप लोगों के पास टाइम है, आप पहले चैप्टर पढ़िए, उसके बाद इनके क्वेश्चन आंसर पर जाइए। और जो भी बच्चे वेट नहीं कर सकते हैं तो इन चैप्टर को पढ़ने के बाद खुद जो है वो क्वेश्चन आंसर की तरह जो है आप लोग नोट्स बनाइए। ठीक है, जैसे कि कुछ मैटर जो है जो कि 1857 की क्रांति का 6 या 7th class में हमने पढ़ा या 8th class में हमने पढ़ा, वहां से लीजिए, 9th class में से लीजिए, ठीक है, 12th class में से लीजिए, ग्रेजुएशन में से लीजिए। और फिर जाके जो है यदि आप फर्स्ट ग्रेड 2nd grade की तैयारी कर रहे हैं तो क्या करिए, उनको फिर अपना नोट्स तैयार करिए और फिर देखिए 1857 की क्रांति का एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटेगा, कोई भी गाइड की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। वहीं आप REET की यदि तैयारी कर रहे हैं तो REET का एग्जाम जो है वो आपका बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। 6 से 10 तक की आप बुक पढ़ें, चाहे क्वेश्चन आंसर सीरीज जो है उसको ज्वाइन करें, जैसे भी आप करें। ठीक है, 10 तक की बुक जो है वो आपके लिए सफिशियंट है REET के एग्जाम के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं 1857 की क्रांति। तो ये चीज़ हमने पहले जान ली थी छोटी क्लासेस में कि 1857 की क्रांति के क्या कारण रहे थे। अब देखिए 1707 ईस्वी में जैसे ही मुगल सम्राट जो औरंगजेब था उसकी हो जाती है मृत्यु।
तो जो औरंगजेब था वो एकदम कट्टर मुसलमान था, तो उसने जो है अपना प्रभुत्व पूरे एरिया पर जो है अपना प्रभुत्व स्थापित कर रखा था। सभी राजपूत शासक जो थे उससे परेशान थे। जैसे ही उसकी मृत्यु हो जाती है उसके बाद के जो शासक हैं वो कमजोर शासक थे, इतने ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक नहीं थे। तो जैसे ही मुगल साम्राज्य का पतन होता है, मराठे जो है यहाँ पर एंट्री कर लेते हैं और धीरे धीरे जो है यहाँ पर धन बटोरना प्रारंभ कर देते हैं। तो राजपूत शासक परेशान हो जाते हैं। तो अब वो करें तो क्या करें, तो क्या करते हैं, वो अंग्रेजों की हेल्प मांगते हैं, क्योंकि अंग्रेजों के जो हैं शत्रु या मराठों के शत्रु जो हैं अंग्रेज ये थे, ठीक है। तो अब जो राजपूत शासक हैं वह अंग्रेजों के पास हेल्प मांगने के लिए जाते हैं, जिससे कि मराठों से वो उनकी रक्षा करेंगे। लेकिन क्या होता है, उस वक्त तो अंग्रेज जो है उनकी हेल्प करने का दावा करते हैं, बहुत सारी संधियां जो है वह राजपूत शासकों की अंग्रेजों से होती भी है, ठीक है, जो कि हम पढ़ते भी हैं। 1803 की संधि हो गई, 1817 की संधि हो गई, ठीक है। तो धीरे धीरे करके सभी रियासतें जो है वो जो भी राजपूत शासक थे वो सभी रियासतें अंग्रेजों से संधि कर लेती हैं, ताकि ये हमें जो है वो मराठों से बचा लेंगे। अब धीरे धीरे अंग्रेज जो है वो क्या करते हैं, मराठों से तो बचा लेते हैं, बहुत सारे कार्य ऐसे करते हैं जिससे राजपूत शासक खुश हो जाते हैं। तो वो अपना सारा जो शासन व्यवस्था है वह अंग्रेजों के हाथ में सौंप देते हैं। और इन सब कार्यों के लिए अंग्रेजों ने जो है राजपूत शासकों से जो है वो वार्षिक खिराज जो है देना, ये मंजूरी जो है उन्होंने करवा ली कि जो है वो सालाना खिराज जो है वो अंग्रेजों को देते रहेंगे, अंग्रेज जो है इस रियासत की हेल्प करते रहेंगे, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ कि जो कंपनी सरकार थी उसको लगातार खिराज देने से उस राज्य की आर्थिक स्थिति कमजोर हो गई और यहाँ पर जो आम लोग थे उनकी ओर जो है ना तो राजा ध्यान दे रहा था ना अंग्रेज ध्यान दे रहे थे, बल्कि उनका तो शोषण हो रहा था। पहले जो अंग्रेजों से पहले जो आमजन थे वो सीधा जो है राजा के पास अपनी शिकायतें लेके जाते थे और राजा उनको सॉर्ट आउट कर देते थे। अब उनको जो है लोगों को राजा तक पहुंचने ही नहीं दिया जाता था, जिस वजह से लोगों का अत्यधिक शोषण होने लगा। तो यहाँ तक मैंने आपको थोड़ा बहुत जो है बिल्कुल सामान्य तौर पर समझाया। मुगल साम्राज्य के पतन के बाद देश में उत्पन्न अराजकता से राजस्थान भी अछूता नहीं रहा। औरंगजेब की मृत्यु से उत्पन्न शक्ति रिक्तता, यानी औरंगजेब की मृत्यु से उत्पन्न जो शक्ति रिक्तता, यानी अब शक्ति जो समाप्त हो गई, उसको एक बारगी तो मराठों ने भर दिया। मराठों ने दक्षिण में प्रभुत्व स्थापित करने के बाद, यानी जो दक्षिण में तो यहाँ पर मराठों का ही प्रभुत्व था, उसके बाद मालवा और गुजरात में अपना प्रभाव स्थापित कर लिया। अब राजस्थान के यदि आप दक्षिण में देखेंगे तो यहाँ पर गुजरात है, ठीक है, और यहाँ पर मालवा है। तो यहाँ पर अपना प्रभुत्व स्थापित कर दिया किसने? मराठों ने। और अब उनके लिए राजस्थान में प्रवेश करना सहज हो गया। तो यहाँ मालवा और गुजरात, तो यहाँ आसानी से जो है वो लोग पहुंच गए कहाँ पर? मेवाड़। राजस्थान में एंट्री जो है उन्होंने कर ली। मई 1711 में पहली बार मराठों ने मंदसौर के निकट मेवाड़ी क्षेत्र से धन एकत्रित किया। तो इस घटना से चिंतित उदयपुर के महाराणा संग्राम सिंह, इन्होंने पहले जयपुर के शासक जयसिंह और बाद में मुगल बादशाह मोहम्मद शाह से मराठा समस्या के बारे में विचार विमर्श किया। तो जल्दी से जो है उदयपुर के जो महाराणा थे संग्राम सिंह, इन्होंने जयपुर के शासक को बताया। मुगल बादशाह उस वक्त मोहम्मद शाह जो थे उनको बताया कि मराठा जो है किस तरीके से यहाँ पर एरिया में जो है वो लूटपाट मचा रहे हैं, ठीक है, धन एकत्रित कर रहे हैं। 1724 के बाद राजस्थान में मराठा आक्रमण में तेजी आई। इसी बीच अप्रैल 1734 में बूंदी के पदच्युत शासक बुद्ध सिंह ने मराठा सहायता प्राप्त करके दलेल सिंह को गद्दी से हटा दिया। अब देखिए, कहीं भी अत्याचार की वजह यही होती है, बहुत ही नॉर्मल स्थिति चल रही हो, अत्याचार वहां इसलिए होता है क्योंकि हम उन्हें एंट्री देते हैं। तो यहाँ पर जो बुद्ध सिंह थे इन्होंने मराठा सहायता प्राप्त की और दलेल सिंह को गद्दी से हटा दिया। राजस्थान के किसी शासक द्वारा आंतरिक संघर्ष में मराठों को आमंत्रित करने का यह पहला अवसर था, तो इन्होंने जो है वो अवसर दे दिया। बाद में तो राजस्थान में मराठों का हस्तक्षेप बढ़ता ही गया, ठीक है। 1735 में मालवा पर अधिकार करने के बाद मराठों को राजस्थान पर आक्रमण करने का एक आसान मार्ग मिल गया। राजस्थान में मराठे कोटा, मेवाड़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा में घुसपैठ कर वहां से धन पाने के बाद कुछ समय तक संतुष्ट रहे, लेकिन शीघ्र ही वे राजाओं को ही नहीं बल्कि सेठ साहूकार को भी लूटने लगे। तो इनका काम तो यही था कि जो मुगल थे तो उनका रास्ता बिल्कुल साफ हो गया था, वो लोग हट गए थे उस जगह, तो पूरे का पूरा जो है यहाँ पर इस एरिया में प्रभुत्व जो है राजस्थान में इनका हो जाए, ठीक है। तो यहाँ धन प्राप्त जो है उनको बहुत सारी रियासतों से हो रहा था मराठों को, लेकिन उनको फिर भी संतुष्टि नहीं आई और उसके बाद उन्होंने राजाओं को ही नहीं बल्कि सेठ साहूकारों को भी लूटना स्टार्ट कर दिया। उन्होंने राजस्थान के नरेशों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करना भी प्रारंभ कर दिया। बूंदी, जोधपुर और जयपुर रियासतों में उनका प्रवेश इसी बहाने से हुआ।
नादिर शाह के आक्रमण के समय भी मराठों ने हिंदू धर्म के नाम पर राजस्थान के राजाओं को संगठित करने का प्रयास किया, लेकिन मुगल दरबार में दलबंदी के कारण राजपूत शासक भी परस्पर लड़ने लगे। ठीक है, अब जब नादिर शाह का आक्रमण होता है तो उस समय मराठों ने क्या किया, हिंदू धर्म के नाम पर कि भाई हम सब एक हो जाएंगे तो हम नादिर शाह को जो आक्रमण होगा उससे हम अपने आप को बचा लेंगे और उसको बाहर निकाल देंगे। तो हिंदू धर्म के नाम पर राजस्थान के राजाओं को संगठित करने का प्रयास किया, तो भाई एक साथ होने की तैयारी करने लगे। लेकिन मुगल दरबार में दलबंदी के कारण राजपूत शासक भी परस्पर लड़ने लगे। इस प्रकार केंद्र में उत्पन्न शून्यता के पूर्ति के लिए मराठा राजस्थान में आने लगे। अब जब एरिया खाली हो जाए तो जो भी मजबूत शक्ति होगी उसको भरने के लिए आ जाएगी, तो वही यहाँ पर हो रहा था। शाहू ने पेशवा बाजीराव को राजस्थान से चौथ और सरदेशमुखी प्राप्त करने का आदेश दिया। तो ये एक प्रकार के कर थे। ठीक है, किसने दिया आदेश? शाहू ने पेशवा बाजीराव को कि राजस्थान जाओ और चौथ और सरदेशमुखी, ठीक है, ये कर जो हैं ये प्राप्त किए जाएं। 1732 ईस्वी में सवाई जय सिंह जो मालवा का सूबेदार बना उसे मराठों ने घेर लिया। जयसिंह ने पराजय स्वीकार कर ली और 28 परगने मराठों को देने पड़े। 1761 से 1791 के बीच राजस्थान में राजपूत शासकों की कमजोर स्थिति के कारण विभिन्न राज्यों पर मराठों का प्रभुत्व हो गया। ठीक है, तो अब इस पैराग्राफ में क्या मिला हमें? यही मिला कि एक परिवार है यदि, और वहां पर एक इंसान जो कि उस परिवार को पसंद नहीं कर रहा है और बाहर वाले के साथ मित्रता कर लेता है, ठीक है, तो बाहर वाले को मौका मिल जाता है, उसको स्थिति परिस्थिति सभी ऐसी मिल जाती हैं कि कैसे इसमें एंट्री करनी है, किस तरीके से एक एक करके इनको समाप्त करना है। ठीक है, तो वही काम यहाँ हो गया। राजस्थान में बढ़ते मराठा हस्तक्षेप ने जयसिंह तथा अन्य राजपूत राजाओं की आंखें खोल दी। मराठों से मुक्ति पाने के लिए धन का सहारा लिया गया, पर जब धन लेने के बाद भी मराठों ने मालवा खाली नहीं किया तो अब क्या करने लगे कि भाई मराठों को जो है वो पैसे रुपए देने लगे कि अब जो है इतना धन ले लो और इसे खाली कर दो, मालवा से छोड़कर चले जाओ। लेकिन फिर भी उन्होंने इसे खाली नहीं किया, तो पुनः संगठित प्रयास किए जाने लगे। अब धन के बजाय शक्ति के प्रयोग से मराठों को राजस्थान से निकालने का निश्चय किया गया। अतः जुलाई 1734 में जयपुर, जोधपुर, उदयपुर, कोटा, किशनगढ़, नागौर, बीकानेर के शासक मेवाड़ में होरना नामक स्थान पर एकत्र हुए।
17 जुलाई 1734 को एक संधि पत्र पर हस्ताक्षर हो गया, जिसके अनुसार राजस्थान के सभी शासकों ने विपत्ति के समय सहयोग देने का वादा किया। तो यहाँ पर राजपूत शासक जो कि एक साथ जो है वो संगठित होकर ये विचार करने लगे कि जो है अब धन का जो है वो सहारा नहीं लिया जाएगा, क्योंकि इससे काम नहीं बन रहा है, अब तो बल का प्रयोग किया जाएगा, शक्ति का प्रयोग किया जाएगा। तो वह कैसे हो सकता है यदि सभी राजपूत शासक एक दूसरे से हाथ मिला लें। ठीक है, वर्षा ऋतु के बाद मराठों के विरुद्ध कार्रवाई हेतु रामपुरा में एकत्र होना तय किया गया। ठीक है, अब क्वेश्चन जो है वो बन जाता है, यहाँ पर क्या बन जाता है कि जो 1734 ईस्वी में राजपूत शासकों ने संधि पत्र पर हस्ताक्षर किए, तो उसके बाद उन्होंने क्या तय किया कि कहाँ पर जो है ये कार्रवाई के लिए कहाँ पर ये इकट्ठे होंगे, तो वो रामपुरा में एकत्र होना तय किया गया। किसी राजा के शत्रु को अपने राज्य में आश्रय या शरण न देने की शपथ ली। ठीक है, कि किसी राजा के शत्रु को, कोई भी राजा है जहां पर मान लीजिए मालवा में यहाँ पर लूटपाट ज्यादा की उन्होंने सबसे पहले, तो मालवा के जो शासक हैं उनके शत्रु को यानी कि मराठे को अपने राज्य में आश्रय या शरण नहीं देगा। परंतु इस सम्मेलन को वांछित परिणाम नहीं निकले, क्योंकि रियासती शासकों में आपसी द्वेष हो गया, सभी अपने अपने मत रखने लगे, जिस वजह से रियासती शासकों में आपसी दुश्मनी हो गई। प्रतिभा संपन्न और क्रियाशील नेतृत्व का अभाव रहा। रियासतों की स्वार्थी नीतियां और कार्य संभवतः सम्मेलन की असफलता के लिए उत्तरदायी थे। तो यहाँ पर जो ये सम्मेलन जो भी किया गया था कि किस तरीके से हम जो है वो मराठों को समाप्त करेंगे, तो ये बिल्कुल विफल हो गया, क्योंकि 1735 ईस्वी में मुगल सम्राट और राजपूत शासकों की सेनाओं ने मराठों को खदेड़ने का पुनः असफल प्रयास किया। पेशवा अक्टूबर 1735 ईस्वी में उत्तर भारत की यात्रा पर निकले। तो महाराजा जगत सिंह का जो है आतिथ्य स्वीकार किया जाता है, किसके द्वारा? पेशवा के द्वारा। ठीक है, और फिर वह जयपुर आते हैं। जयसिंह ने मराठों और मुगल सम्राटों में समझौता करवाना चाहा, पर वह भी असफल रहा। पेशवा की राजस्थान यात्रा का परिणाम यह निकला कि मुगलों के साथ साथ राजपूत मराठों के भी करदाता बन गए। अब ये पेशवा जो कि जगह जगह पर जाकर जो यात्रा कर रहे थे, कारण यही था, वो वहां की जो राजनीतिक स्थिति थी उसको जानना चाह रहे थे। ठीक है, तो इसका परिणाम क्या निकला कि मुगलों के साथ साथ राजपूत मराठों की भी करदाता बन गए। अब ये जगह जगह जाकर जो इनसे खिराज ले रहे थे, चौथ और सरदेशमुखी जो कर लिया जा रहा था, जिस वजह से पहले तो मुगलों की वजह से ये करदाता बने हुए थे, जैसे उनसे छुटकारा मिलता है तो अब वह मराठों के करदाता बन जाते हैं।
1738 ईस्वी में मुगल सम्राट की ओर से निजाम को बिना युद्ध किए ही दुराह सराय की अपमानजनक संधि करनी पड़ी, जिसके अनुसार मराठों को मालवा की सूबेदारी और 50 लाख रुपए प्राप्त हुए। ठीक है, तो 1738 में मुगल सम्राट की ओर से निजाम को बिना युद्ध किए ही दुरा सराय की अपमानजनक जो है संधि करनी पड़ी, जिसके अनुसार मराठों को मालवा की सूबेदारी मिल गई और 50 लाख रुपए मिल गए। 1742 में मराठों ने मारवाड़ में प्रविष्ट होकर सोजत, रायपुर और जैतारण, 1742 में सोजत, रायपुर और जैतारण परगनों में चौथ वसूल करना प्रारंभ कर दिया। अब धीरे धीरे ये पूरे राजस्थान में ही आने लगे। 1787 में राजपूतों ने संगठित होकर तुंगा नामक स्थान पर मराठों को परास्त किया। बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, एग्जाम में आ सकती है। देखिए याद रखिए कि तुंगा नामक स्थान पर जो यहाँ पर युद्ध होता है किस किस के बीच में होता है, तो यहाँ राजपूत शासक और मराठों के बीच में होता है। ठीक है, तो इस स्थान पर राजपूत शासकों ने संगठित होकर मराठों को हराया। 1781 के बाद मराठा शक्ति जो है वो क्षीण होने लगी। इस समय दक्षिण भारत में अंग्रेजों ने अपने पैर जमा लिए और वे राजस्थान में घुसने का प्रयास कर रहे थे। ठीक है, तो अब मराठा जब यहाँ पर आ गए तो मराठों के शत्रु जो हैं अंग्रेज हैं। ठीक है, और अंग्रेज तो पूरे पूरे हिंदुस्तान पर ही अपना राज करना चाह रहे थे। ठीक है, तो यहाँ पर देखते हैं कि दो लोगों में जो है वो भीषण संघर्ष हो ही रहा है। तो अब अंग्रेज जो है वो धीरे धीरे यहाँ आने लगे। राजस्थान के राज्यों में उत्तराधिकार के संघर्ष और सामंती प्रतिस्पर्धा के कारण उनकी राजनीतिक स्थिति कमजोर हो गई। 1791 में अंबाजी इंगले ने मेवाड़ के महाराणा को सहयोग दिया। फलस्वरूप डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ आदि क्षेत्रों पर मेवाड़ के महाराणा का अधिकार हो गया। परंतु रियासती घरानों के आपसी वैमनस्य के कारण अंबाजी इंगले पूर्ण सफलता नहीं पा सके। यदि ये आपस में भी संघर्ष नहीं करते तब भी जो मराठे फायदा ना उठाते यहाँ और अंग्रेज भी फायदा ना उठाते। 1795 ईस्वी में मेवाड़ पर चूंडावतों का अधिकार हो गया, अतः उनका अन्य शासकीय समूह के साथ संघर्ष शुरू हो गया। 1802 में अमीर खां पिंडारी ने नाथ द्वारा पर अधिकार कर लिया। भीम सिंह रियासती घरानों के आपसी वैमनस्य को नियंत्रित नहीं कर पाए। 1803 में मेवाड़ के शासक ने जयपुर नरेश के माध्यम से अंग्रेजों से संधि करना प्रयास कर लिया। ठीक है, अब यहाँ पर इन्होंने अंग्रेजों से संधि करना जो है वो स्टार्ट कर दिया।
पर वह असफल रहे। 1793 ईस्वी से 1813 के मध्य जोधपुर की अव्यवस्था का मुख्य कारण सामंती प्रतिस्पर्धा, संकीर्णता एवं उत्तराधिकार का संघर्ष रहा। तो अब जयपुर में भी यही हुआ और जोधपुर में भी, यहाँ भी व्यवस्थाएं जो है वो खराब हो गई। दोनों ही पक्षों ने भाड़ेत सैनिकों को ऊंची धनराशि देकर अपनी ओर मिलाने का प्रयास किया। परिणामतः राज्य आर्थिक संकट में घिर गया। तो इस वजह से जो रियासतें थीं यहाँ पर एक तो आपसी जो है युद्ध जो है बहुत होने लगे, जिस वजह से इनकी आर्थिक स्थिति और भी ज़्यादा खराब हो गई। राजस्थान के शासकों ने मराठों के बढ़ते आतंक से मुक्ति पाने के लिए मराठों के शत्रु अंग्रेजों से हेल्प मांगी और यहाँ मित्रता करना स्टार्ट कर दिया। सर्वप्रथम जयपुर के महाराजा पृथ्वी सिंह ने 1776 में अपने एक प्रतिनिधि को गवर्नर जनरल के पास भेजा और अंग्रेजों से मैत्री की इच्छा प्रकट की। जोधपुर राज्य ने भी ऐसा ही प्रयास किया, पर वह सफल नहीं हुआ। 1803 में अपनी नीति में परिवर्तन कर अंग्रेज भी राजपूत राज्यों से संधि करने के इच्छुक हो गए। नवंबर 1803 ईस्वी में अंग्रेज सेनापति लॉर्ड लेक ने राजस्थान की उत्तरी पूर्वी सीमा पर स्थित लासवाड़ी के रण क्षेत्र में सिंधिया को निर्णायक रूप से परास्त कर दिया। ठीक है, किसने परास्त किया? देखिए, जब अंग्रेजों के साथ राजपूत शासकों ने संधि की 1803 की, ठीक है, तो अब अंग्रेज जो हैं वो दिखावा करेंगे, और दिखावा कैसे करेंगे? मराठों को परास्त करके राजपूत शासकों को ये दिखाएंगे कि हम वाकई में तुम्हारे साथ हैं। तो यहाँ 1803 में अंग्रेज सेनापति लॉर्ड लेक ने राजस्थान की जो उत्तरी पूर्वी सीमा पर स्थित लासवाड़ी के रण क्षेत्र में सिंधिया को निर्णायक रूप से परास्त कर दिया। अब राजपूत शासकों को यकीन हो गया कि अब तो ये ही हमारी हेल्प करने वाले हैं। मराठों की इस पराजय ने राजपूत शासकों के लिए मराठों की अधीनता से मुक्ति का स्वर्ण अवसर प्रदान कर दिया। 1803 ईस्वी की संधि की शर्तों में तय किया गया। अब देखिए क्या तय किया गया कि दोनों एक दूसरे के प्रति मैत्रीपूर्ण व्यवहार करेंगे, कि एक तो राजपूत शासक और अंग्रेज एक दूसरे के साथ जो है वो मित्रता के साथ व्यवहार करेंगे। कंपनी इन राज्यों से खिराज नहीं लेगी। क्या बोला उन्होंने कि कंपनी जो है वो इन लोगों से खिराज नहीं लेगी, इन राज्यों से खिराज नहीं लेगी, कोई कर नहीं लेगी। आंतरिक मामलों में भी हस्तक्षेप नहीं करेगी। ये 1803 की संधि के तहत जो है वो तय किया गया, जो कि एग्जाम में कई बार पूछी जाती है।
इन राज्यों की सुरक्षा का दायित्व कंपनी पर होगा। अन्य राज्यों से विवाद कंपनी की सहायता से सुलझाए जाएंगे। ये सभी, अब इन सब बातों से देखिए कौन खुश नहीं होगा, तो आपस में ये खुश हो गए और इन्होंने इनके साथ संधि कर ली। भरतपुर, अलवर, जयपुर, जोधपुर आदि ने इस संधि पर क्या कर दिए, अपने सिग्नेचर कर दिए। 1811 ईस्वी में सैटन के स्थान पर चार्ल्स मैटकाफ दिल्ली का रेजिडेंट बना। उसने गवर्नर जनरल लॉर्ड मिंटो को सुझाव दिया कि मराठों, अमीर खां और पिंडारियों की विध्वंसकारी कार्रवाइयों को समाप्त करने के लिए ब्रिटिश संरक्षण में राजपूत राज्यों का एक संघ बना लिया जाए। ठीक है, अब देखिए ये सब चीजें जो है वो आप सोच रहे हैं कि हमें कैसे याद होंगी, बहुत ही आसान तरीके से याद हो जाएंगी। देखिए जिस तरीके से आपने 6th 7th 8th class जो है वो याद की। ठीक है, क्वेश्चन आंसर जब हम लोग करेंगे तो ये चीजें बिल्कुल उभर कर आएंगी जब क्वेश्चन के वहां पर, तब आप लोग इसका आंसर जो है वो सही तरीके से याद कर पाओगे। यहाँ चैप्टर में आप लोग बस ये समझते जाइए कि क्या कारण रहा, क्या परिणाम निकले। तात्कालीन गवर्नर लॉर्ड हेस्टिंग सभी विरोधियों का दमन करके भारत में कंपनी की सर्वोच्च सत्ता स्थापित करना चाहता था, किंतु यह तभी संभव था जब होलकर और सिंधिया को उनके राज्यों में सीमित कर दिया जाता और पिंडारियों की शक्ति का दमन किया जाता। इसके लिए राजपूत राज्यों को संरक्षण में लेना अंग्रेजों के लिए अनिवार्य था, क्योंकि ये राज्य ही सिंधिया, होलकर और पिंडारियों के प्रभाव क्षेत्र में थे। तो अंग्रेजों ने 5 नवंबर 1817 को होलकर से नई संधि करके राजस्थान के राज्यों के साथ संधि करने का अधिकार प्राप्त कर लिया। इधर मैटकॉफ का निमंत्रण मिलते ही करौली, कोटा, उदयपुर, बीकानेर, किशनगढ़, जयपुर, जैसलमेर आदि ने भी कंपनी से संधि कर ली। सबसे अंत में 1823 ईस्वी में सिरोही राज्य ने संधि की। ठीक है, इंपॉर्टेंट लाइन है। इस प्रकार 1817 ईस्वी से 1823 ईस्वी के दौरान राजस्थान पर स्थापित यह ब्रिटिश आधिपत्य 1947 ईस्वी में स्वतंत्रता प्राप्ति तक अक्षुण्ण रहा। अब देखिए 1803 की जो संधि होती है उसमें अंग्रेजों और राजपूत शासकों के साथ जो भी समझौता हुआ था वो बिल्कुल बहुत अच्छा दिखाई दे रहा था, जहां पर इन्होंने ये कहा था कि एक दूसरे के साथ जो है वो मैत्रीपूर्ण व्यवहार करेंगे। दूसरी बात इन्होंने बोली थी कि कंपनी जो है वो उस राज्य से कोई खिराज नहीं लेगी। तीसरी वो बोल रहे थे कि आंतरिक मामलों में कोई हस्तक्षेप नहीं करेंगे और सारा का सारा जो राज्य का सुरक्षा का जो दायित्व होगा वो किस पर होगा, कंपनी पर होगा। और आपस में यदि राज्य में कोई जो विवाद हो रहा है, उत्तराधिकारी युद्ध भी हो रहा है, तो उसको भी अंग्रेज सुलझाएंगे। ये सभी चारों बातें जो हैं 1803 की संधि में की गई।
लेकिन अब जब 1857 ईस्वी से 1823 ये जो संधि है 1857 की, तो इसमें परिवर्तन आया। 19वीं सदी के आरंभ में 20 रियासतें थीं, इनमें 17 राजपूत, 2 जाट और 1 मुस्लिम शासक द्वारा शासित थी। इन राज्यों के साथ की गई संधियों में कुछ सामान्य शर्तें थीं तो कुछ विशिष्ट शर्तें थीं जो उस राज्य से संबंधित थी। अब इस संधि में देखिए शर्तें क्या रहीं। संधि द्वारा रियासती शासकों ने अंग्रेजों की सर्वोच्चता स्वीकार कर ली। अंग्रेजों ने रियासती राजाओं का वंशानुगत राज्य अधिकार स्वीकार कर लिया। अंग्रेजों ने बाहरी आक्रमण से प्रत्येक राज्य की सुरक्षा करने और आंतरिक शांति व्यवस्था बनाए रखने में सहायता का आश्वासन दिया। संधि करने वाले प्रत्येक राज्य में एक अंग्रेज पॉलिटिकल एजेंट रखना जो है वो तय किया गया। साथ ही यह आश्वासन दिया गया कि पॉलिटिकल एजेंट उनके राज्य कार्यों में हस्तक्षेप नहीं करेंगे। ब्रिटिश संरक्षण के बदले रियासती शासकों को अपनी विदेश नीति अंग्रेजों को सौंपनी पड़ी और अपने आपसी विवादों को अंग्रेजों की मध्यस्थता हेतु प्रस्तुत करने का वादा करना पड़ा। ठीक है, आवश्यकता पड़ने पर रियासती शासक अपने राज्यों के समस्त सैनिक साधन अंग्रेजों को सुपुर्द कर देंगे। और यानी जब यदि आवश्यकता पड़ती है उस रियासती शासक को, तो राज्य के जितने भी समस्त सैनिक साधन हैं वो अंग्रेजों को सौंप देंगे। अंग्रेजों को वार्षिक खिराज देने संबंधी धारा सभी राज्यों की संधियों में अलग थी। अब देखिए ये दो जो पॉइंट हैं, दो, एक तो क्या क्या बोला था उन्होंने पहले जो संधि हुई थी 1803 की, कि हम जो है कोई भी हस्तक्षेप नहीं करेंगे राज्य की शासन व्यवस्था पर। यहाँ पर पीए यदि रख दिया जाए तो शासन व्यवस्था जो है किनके कंट्रोल में आ जाएगी, इन पीए के कंट्रोल में आ जाएगी। ठीक है, तो यहाँ जो है जो भी शासक थे वो अपनी मर्जी से कोई कार्य नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो ये जो कारण रहा ये बहुत बड़ा कारण रहा। उसके बाद दूसरा इन्होंने बोला था कि कोई भी किसी तरीके का खिराज नहीं लिया जाएगा, लेकिन अब इस संधि में क्या किया गया कि जो भी राज्य हैं जिनसे संधियां हुई हैं वहां भी खिराज देने संबंधी धारा भी अलग अलग होगी। ठीक है, तो ये दोनों चीजें बहुत ज्यादा समस्या उत्पन्न करती हैं आगे चल के। खिराज की यह राशि निर्धारित करने के लिए मराठों को दिए जाने वाले खिराज को आधार बनाया गया। तो यहाँ पर खिराज की राशि कैसे तय की गई, जो मराठे खिराज लेते थे उसी को आधार बनाया गया। ब्रिटिश संरक्षण स्वीकार करने के फलस्वरूप राजस्थान के रियासती नरेशों को सुरक्षा तो प्राप्त हुई, पर उन्हें अपनी स्वतंत्रता खोनी पड़ी। अब यहाँ पर पूरा कंट्रोल जो है वो अंग्रेजों के हाथ में आ गया। उपयुक्त संधियों का राजस्थान के राज्यों पर बहुविध प्रभाव पड़ा। कंपनी सरकार को नियमित रूप से खिराज देने से राजस्थान के राज्यों की आर्थिक स्थिति क्या हो गई, कमजोर हो गई।
पॉलिटिकल एजेंट राज्य में व्यवस्था बनाए रखने के नाम पर रखे गए, लेकिन अब ये निरंतर हस्तक्षेप करने लगे। मैंने आपको बताया वो दो पॉइंट जो हैं जो कि बहुत बड़े कारण रहते हैं आगे चल के क्रांति के। शासन कार्य और अधिकारों में आई कमी के कारण राजा शासन संबंधी कार्यों के प्रति उदासीन रहने लगे। अब काम कौन करे, शासन संबंधी काम कौन करेगा, सारे कार्य तो वो पीए कर रहे हैं। राजाओं को आश्वासन दे ही दिया गया था कि जितनी भी जो भी जिम्मेदारी है वो सब किसकी है, अंग्रेजों की है। तो अब जो शासक थे वो उदासीन रहने लगे। किसी भी प्रकार से उस एरिए में, उस राज्य में किसी भी प्रकार से वो लोग देखने के लिए भी राजी नहीं थे। ऐसी परिस्थितियों में ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट राज्य में तानाशाह बन गए। अब वो अपनी मनमानी करने लगे। कंपनी द्वारा खिराज वसूल करने के अलावा समय समय पर कई खर्चे बलात् थोप दिए जाते थे। अंग्रेजों ने राज्यों के आर्थिक साधनों पर भी अधिकार करने का प्रयास किया। नमक उत्पादन के प्रमुख क्षेत्र सांबर झील और मेवाड़ के अफीम उत्पादन क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया। तो इन्होंने देखिए यहाँ के जो नमक और अफीम उत्पादन, इस पर भी अधिकार कर लिया। अंग्रेजों ने शांति और व्यवस्था बनाए रखने के नाम पर लगभग सभी राज्यों में अंग्रेजी सैनिक टुकड़ियां स्थापित कर दी गई, जिनका खर्च भी संबंधित राज्यों को वहन करना पड़ा। अब देखिए पहले इन्होंने क्या कहा था और उसका बिल्कुल अपोजिट ये करने लगे। ठीक है, इन्होंने कहा था पूरा खर्च जो भी होगा यहाँ अंग्रेज उठाएंगे, पूरी जिम्मेदारी ये लेंगे, लेकिन यहाँ पर राज्य को ही वहन करना पड़ रहा था। भारी खिराज पर ब्याज और अन्य खर्चों के थोपे जाने के फलस्वरूप राज्य की आर्थिक स्थिति कमजोर हो गई। पहले राजनीतिक स्थिति को कमजोर किया और उसके बाद आर्थिक स्थिति को कमजोर कर दिया। तो यहाँ पर देखिए राजस्थान की जब क्रांति होती है उस समय रियासती शासक कौन थे। ठीक है, तो यहाँ पर कोटा रियासत, इसमें राम सिंह थे, इन्होंने जो है वो अंग्रेजों का साथ दिया। जोधपुर रियासत में तख्त सिंह थे, ये भी अंग्रेजों के साथ थे। भरतपुर रियासत में जसवंत सिंह, उदयपुर रियासत में स्वरूप सिंह, जयपुर रियासत में राम सिंह सेकंड, सिरोही रियासत में शिव सिंह, धौलपुर रियासत में भगवंत सिंह, बीकानेर रियासत में सरदार सिंह, करौली रियासत में मदन पाल, टोंक रियासत में नवाब वजीरुद्दौला, बूंदी रियासत में राम सिंह, अलवर रियासत में विनय सिंह, जैसलमेर रियासत में रणजीत सिंह, झालावाड़ रियासत में पृथ्वी सिंह, प्रतापगढ़ रियासत में दलपत सिंह और बांसवाड़ा रियासत में लक्ष्मण सिंह। लास्ट में देखिए डूंगरपुर रियासत में कौन थे उस समय, उदय सिंह।
तो यहाँ पर इम्पोर्टेंट जो रियासतों के जो शासक थे उनको याद रखिएगा। कोटा रियासत यहाँ पर राम सिंह थे और यहाँ पर जो पीए रखा था, जो ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट अंग्रेजों ने रखा था, वो यहाँ पर मेजर बर्टन को रखा था, ठीक है। और जोधपुर रियासत का याद रखिए तख्त सिंह, यहाँ पर जो मैक मैसन था या मैक मोसन उसको रखा हुआ था अंग्रेजों ने। और उसके बाद भरतपुर रियासत, यहाँ पर भी देखिए यहाँ मॉरिसन था, ठीक है, मॉरिसन था, जसवंत सिंह यहाँ शासक थे। उसके बाद देखिए उदयपुर जो रियासत है यहाँ पर कौन थे? सावर्स, यहाँ पर सावर्स था पीए। जो जयपुर रियासत थी यहाँ पर ईडन था, राम सिंह सेकंड यहाँ शासक थे, ठीक है। तो ये जो है आप याद रखिएगा। सिरोही रियासत तो यहाँ पर शिव सिंह थे और यहाँ पर जेडी हॉल थे। तो ये जो आपने देखा यहाँ पर जो 6 रियासतें थी, इनके रियासती शासक और पीए जो है वो आप याद रखेंगे। राजस्थान के शासकों ने मराठा आतंक से सुरक्षा तथा अपने सामंतों पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए अंग्रेजों के साथ 1818 की संधि की थी, ठीक है। क्यों की थी? ताकि मराठा आतंक से सुरक्षा मिल सके और अपने सामंतों पर नियंत्रण स्थापित किया जा सके। संधि उत्पन्न होने के बाद राजपूत शासकों ने अंग्रेजों की सहायता से सामंतों की शक्ति को चलने का प्रयास किया। कालांतर में अंग्रेजों ने ऐसे अनेक कदम उठाए जिनसे सामंतों की स्थिति कमजोर हो गई, ठीक है। तो इसी वजह से सामंत जो थे वह भी बहुत ज़्यादा क्रोधित थे, किससे? अंग्रेजों से, क्योंकि उन्होंने जो है उनका पूरा अधिकार छीन लिया। यथा सामंतों की सैनिक सेवा के बदले अब उनसे नगद रुपया वसूल करने का निश्चय किया गया कि हम जो है वो सैनिक सेवा के बदले क्या लेंगे? नगद रुपया। जागीर क्षेत्रों में सामंतों को कई विशेषाधिकार प्राप्त थे, जैसे जागीरों के निवासी अपने सामंत की आज्ञा के बिना किसी दूसरे स्थान पर नहीं बस सकते, यानी कि वहां पर जाकर नहीं रह सकते। सामंत व्यापारियों से राहदारी और दाना पानी आदि शुल्क वसूल करके उसके बदले व्यापारियों को सुरक्षा प्रदान करते थे। इन विशेषाधिकारों को क्या कर दिया अंग्रेजों ने? समाप्त कर दिया। 19वीं सदी के पूर्वार्ध तक जागीर क्षेत्र का नेतृत्व सामंतों के पास था और समाज में उनकी प्रतिष्ठा भी बड़ी चढ़ी थी, किंतु 19वीं सदी के अंत तक जागीर क्षेत्रों में सामंतों के नेतृत्व में कमी आई और अब वे अपने प्रभावशाली नहीं रहे, ठीक है, वे उतने प्रभावशाली नहीं रहे। अंग्रेजों ने डूंगरपुर के शासक जसवंत सिंह को गद्दी से हटाकर प्रतापगढ़ के जो शासक थे उनके पोते दलपत सिंह को वहां का शासक बना दिया। इससे वहां की जनता में ब्रिटिश सरकार के प्रति घृणा उत्पन्न हो गई। इसी कारण जब अंग्रेजों ने जयपुर की राजमाता भटियाणी को अधिकारच्युत करने का प्रयास किया तो वहां के लोगों ने क्रुद्ध होकर कप्तान ब्लैक की हत्या कर दी। ठीक है, अब तो पहले राजनीतिक स्थिति खराब की, उसके बाद आर्थिक स्थिति पर बनाई और अब तो धार्मिक स्थिति पर बनाई। तो अब जो है वो लोगों में बहुत अधिक गुस्सा आ गया और यहाँ सबसे पहले उन्होंने कप्तान ब्लैक की हत्या कर दी। कोटा में अंग्रेजों ने तत्कालीन महाराव किशोर सिंह के विरुद्ध रियासत के फौजदार जालिम सिंह के दावों का समर्थन किया, जिससे कोटा के हाड़ा राजपूत शासकों के विरुद्ध हथियार लेकर उठ खड़े हुए। यहाँ पर फूट डालो राज करो, ये जो है इन्होंने हथकंडे अपनाए अंग्रेजों ने। ठीक है, कोटा में अंग्रेजों ने जो तात्कालिक महाराव था किशोर सिंह, इसके विरुद्ध रियासत के जो फौजदार जालिम सिंह, इनके दावों का समर्थन किया, जिससे कोटा के हाड़ा राजपूत अंग्रेजों के विरुद्ध हथियार लेकर उठ खड़े हुए। अलवर और भरतपुर रियासतों ने अंग्रेजों ने अलवर और भरतपुर रियासतों में अंग्रेजों ने हस्तक्षेप कर वहां अवयस्क राजकुमारों को गद्दी पर बिठा दिया, क्योंकि शासक के अवयस्क होने की स्थिति में अंग्रेजों को राज्य के प्रशासन पर अपना नियंत्रण स्थापित करने का अवसर मिल जाता था कि अब ये अवयस्क राजकुमार हैं, इन्हें इतनी अत्यधिक जो है नॉलेज नहीं है। ठीक है, तो अब राज्य का प्रशासन जो है वो किसके हाथ में आ जाए, अंग्रेजों के हाथ में आ जाए, पूरा नियंत्रण जो है उनके हाथ में आ जाए। तो ये अवसर जो है उनको मिल गया। जोधपुर के महाराजा मान सिंह भी ब्रिटिश सरकार के घोर विरोधी थे। उनके प्रयत्नों से अन्य रियासतों में भी ब्रिटिश सत्ता के विरुद्ध असंतोष पनपने लगा। तो यहाँ पर राजस्थान में क्रांति के समय ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट जो है वो अंग्रेजों ने कोटा रियासत में मेजर बर्टन इनको भेजा, जोधपुर रियासत में मैक मेसन को, भरतपुर रियासत में मॉरिसन, जयपुर रियासत में ईडन, उदयपुर रियासत में सावर्स और सिरोही रियासत में जेडी हॉल। ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। राजनीतिक आधिपत्य स्थापित करने के बाद अंग्रेज सरकार ब्रिटिश भारत की भांति राजस्थान पर भी सांस्कृतिक विजय प्राप्त करने को उत्सुक होती। ब्रिटिश सरकार ने सामाजिक सुधार के लिए प्रचलित परंपराओं, रीति रिवाजों और कुरीतियों को समाप्त करने के लिए विशेष कदम उठाए। इन कुरीतियों में कन्यावध, दास प्रथा और सती प्रथा ये सभी सम्मिलित थी। इस दिशा में उठाए गए कदमों से जनता यह समझने लगी कि अंग्रेज राजस्थान के सामाजिक ढांचे को विघटित करना चाहते हैं। अंग्रेजों की सामाजिक और सामान्य जीवन में हस्तक्षेप की नीति ने जनता में असंतोष उत्पन्न कर दिया। तो अब जनता जो कि इतना ज़्यादा नेगेटिव हो चुकी थी अंग्रेजों के लिए कि अंग्रेज जो है वो क्या कर रहे थे, यहाँ पर जो ब्रिटिश सरकार थी तो यहाँ जो बुरे जो रीति रिवाज थे, कुरीतियाँ थी, उनको समाप्त करना चाह रही थी। लेकिन लोगों को ये लगने लगा कि जो राजस्थान के सामाजिक ढांचे को ये विघटित करना चाहते हैं अंग्रेज।
तो अंग्रेजों की सामाजिक और सामान्य जीवन में हस्तक्षेप की नीति ने जनता में और भी असंतोष उत्पन्न कर दिया। इस प्रकार हम देखते हैं कि 1818 की संधि के बाद अंग्रेजों द्वारा राजस्थान के राज्यों के प्रशासन में अवांछनीय हस्तक्षेप, आर्थिक संसाधनों पर आधिपत्य, अंग्रेजों द्वारा वसूल की जाने वाली वार्षिक खिराज की राशि, सामंतों के विशेष अधिकारों पर कुठाराघात और राजस्थान के सामाजिक जीवन में हस्तक्षेप ने सर्वत्र असंतोष का जन्म दिया। राजा, सामंत और साधारण जनता सभी वर्ग अंग्रेजों से असंतुष्ट हो गए। ईसाई मत के प्रचारकों की संदिग्ध गतिविधियों के कारण अजमेर मेरवाड़ा क्षेत्र में यह विचार पनपने लगा कि अंग्रेज हिंदुओं का मतांतरण कर उन्हें जबरदस्ती ईसाई बनाने के लिए प्रयत्नशील हैं। अब धार्मिक स्थिति पर बन आई लोगों की, ठीक है। यहाँ पर अंग्रेज क्या कर रहे थे, लोगों को ईसाई बनाने में लगे हुए थे। इससे उनमें ब्रिटिश सत्ता के प्रति तीव्र आक्रोश उत्पन्न हो गया। ब्रिटिश विरोधी भावनाओं को पनपाने में राजस्थान के कवियों, साहित्यकारों, इन्होंने महत्वपूर्ण योगदान दिया, ठीक है। तो कवियों ने, साहित्यकारों ने बहुत लिखना और गाना जो है वो स्टार्ट कर दिया कि जिस वजह से जो है ब्रिटिश लोगों का जो है वो विरोध किया जा सके, लोगों में जो है वह चेतना लाई जा सके, लोगों को ये समझाया जा सके कि अपने लिए लड़ो। उनके द्वारा ऐसे शासकों की निंदा की गई जो ब्रिटिश सत्ता के भक्त थे, जिन्होंने अंग्रेजों के साथ जो है वो इसलिए संधि की थी ताकि हमारे सारे कामकाज जो है वो अंग्रेज देख लें, हमारी जो है वो इस तरीके से हेल्प करें। लेकिन हेल्प के बदले जो वो कर रहे थे उन शासकों को अब भी दिखाई नहीं दे रहा था। उन शासकों एवं सामंतों की प्रशंसा की गई जो ब्रिटिश सत्ता के विरोधी थे। तो जो कवि थे उन्होंने अपनी कविताओं में लिखना स्टार्ट कर दिया। ब्रिटिश विरोधी भावनाओं को पनपाने में जो है इनका बहुत बड़ा रोल रहा। तो जो लोग इनके विरोधी थे उनके बारे में भी लिखने लगे, ठीक है। ऐसे कवियों में कवि बांकीदास, राघोदास, सांदू गांगजी और महाकवि सूर्यमल मिश्रण आदि के नाम उल्लेखनीय हैं। तो इनके नाम जो हैं वो आप ध्यान में रखें। 1857 की क्रांति के समय कौन कौन से कवि रहे? बांकीदास, राघोदास, सांदू गांगजी और महाकवि सूर्यमल मिश्रण। इससे स्पष्ट है कि भारत में क्रांति प्रारंभ होने से पहले ही देसी रियासतों में ब्रिटिश सत्ता के विरुद्ध तीव्र असंतोष व्याप्त था। सन 1857 की क्रांति आरंभ होने के समय राजस्थान में अंग्रेजी सैनिकों की 6 छावनियां थीं। कौन कौन सी? नसीराबाद, नीमच, देवली, ब्यावर, एरिनपुरा और खेरवाड़ा, ठीक है। इन सब छावनियों में लगभग 5000 सैनिक थे, किंतु किसी भी छावनी में कोई अंग्रेज सैनिक नहीं था। यहाँ केवल 30 अंग्रेज अधिकारी थे। मेरठ में क्रांति होने की सूचना, भारत में मेरठ में क्रांति होने की सूचना जैसे ही राजस्थान के AGG, agent to governor general, इसको जैसे ही मिलती है तो वो अलर्ट हो जाता है। उसने देसी रियासतों के शासकों की आवश्यक निर्देश दे दिए कि क्रांतिकारियों को अपने राज्य में न घुसने दें और जो भी ब्रिटिश सत्ता का विरोध करे उनका कठोरतापूर्वक दमन किया जाए। तो यहाँ का जो एजीजी था तो उसने जो भी शासक थे, देसी रियासतें थी, उनको ये बोल दिया कि मेरठ में क्रांति हो रही है और इन लोगों को यहाँ पर राजस्थान में एंट्री ना करने दी जाए। ठीक है, ऐसा इन्होंने बोल दिया और यदि वो यहाँ एंट्री करते हैं तो उनका कठोरतापूर्वक दमन किया। लेकिन मेरठ में जो क्रांति होती है उसकी आग जो है वो राजस्थान तक पहुंच ही जाती है। ठीक है, तो आज हम यहीं तक करेंगे, वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। यहाँ पर हमने ये चीज़ समझ ली कि किस तरीके से पहले मुग़ल और फिर मराठा और उसके बाद अंग्रेज और उसके बाद जो है वो 1857 की क्रांति जो है वह हो जाती है। ठीक है, अब ये जो 6 सैनिक छावनियाँ जो हमने पढ़ी थी, कौन कौन सी? नसीराबाद, नीमच, देवली, ब्यावर, एरिनपुरा और खेरवाड़ा। ठीक है, तो अब उसी की जो है कहानी जो कि हम यहाँ पर पढ़ेंगे इस चैप्टर में। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप इसको जो है वो दोबारा रीड करिएगा जिससे कि आपको सारी चीज़ें समझ में आ सकें। Thank you.